नमस्कार दोस्तों, लॉकडाउन की ताज़ा खबर में आप सभी के स्वागत है और आप सभी जानते हैं आपको एकदम सटीक जानकारी और पल पल की खबर इस चैनल से प्राप्त हो रही है। जो कल मीटिंग ली थी, मीटिंग में जो फैसला लिया गया था वो फैसला हम आपको सुनाते हैं, जो कि स्वयं मुख्यमंत्री द्वारा ट्वीट कर जानकारी इसके बारे में दी गई है। जानकारी देने से पहले मैं आपसे एक निवेदन जरूर करता हूं, कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखें, आपके ज़िले की लॉकडाउन की ताज़ा खबरें आप तक ज़रूर पहुँचती रहेंगी। दोस्तों, ये है वो जानकारी जो स्वयं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा ट्वीट कर दी गई। इसमें कहा गया है कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से तीन घंटे चली बैठक में कोविड नाइन्टीन की स्थिति का गहन समीक्षा की गई। राजस्थान में संक्रमण बहुत अधिक तेजी से फैल रहा है, जिसका सबसे बड़ा कारण आमजन द्वारा कोविड अनुशासन का प्रभावी पालना नहीं करना है। यहाँ आगे उन्होंने बताया है जो कि सबसे महत्वपूर्ण है, उन्होंने ये भी कहा है यदि लोग स्वयं अनुशासित होकर इस गति पर नियंत्रण में सहयोग नहीं करेंगे, यानी कि कोरोना की जो चेन रिएक्शन उसको नहीं तोड़ेंगे, तो राज्य सरकार और अधिक कदम उठाएगी, यानी कि लॉकडाउन को और भी सख्त कर दिया जाएगा। पहले इतनी पाबंदी है, अब फिर सब कुछ बंद हो जाए, उससे अच्छा है कि हम स्वयं समझ कर कोविड नाइन्टीन के जो प्रोटोकॉल हैं उनका पालन करें। आगे मुख्यमंत्री जी ने और भी जानकारी दी है जो कि हमारे सबके लिए ही जानना बहुत ही ज़रूरी है। उन्होंने कहा है कि मंगलवार को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से फ़ोन पर बात कर राजस्थान में कोविड नाइन्टीन की गंभीर स्थिति से अवगत कराया है। उन्होंने कहा है कि दूसरी तरफ प्रदेश के तीन कैबिनेट मंत्रियों के समूह की केंद्र सरकार के मंत्रियों और अधिकारियों के साथ दिन भर चली बैठक में भी राज्य सरकार ने कोविड के वर्तमान हालात का पूरा ब्यौरा केंद्र सरकार के साथ साझा किया है तथा जल्द से जल्द ऑक्सीजन गैस, इसके परिवहन के लिए टैंकरों एवं अन्य ज़रूरी दवाओं की आपूर्ति बढ़ाने की मांग की। सभी केंद्रीय प्राधिकारियों ने राज्य की आवश्यकताओं को साझा समझा है और पूरी मदद का भरोसा भी दिया है। दोस्तों, जैसा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जो ये जानकारी दी है, यदि हम नहीं संभले तो सरकार और भी सख्त कदम उठाएगी, सख्त लॉकडाउन लगाएगी और तीन मई से जो अभी लॉकडाउन को आगे बढ़ाना है नहीं दोस्तों, केवल इस पर अभी मंथन और चर्चा चल रही है। जैसे ही कोई जानकारी आती है एकदम ऑथेंटिक सटीक, तब हम आप तक जरूर।